Hello friends, welcome to our YouTube channel JK commerce classes. तो आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे Choudhary Charan Singh University जो कि Meerut में है, इसके Ph.D NOTIFICATION को डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि नोटिफिकेशन में किन बातों को इंक्लूड किया गया है। ये है Choudhary Charan Singh University की वेबसाइट जिसमें Ph.D की नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो चलिए हम अपनी इस वीडियो में Ph.D के नोटिफिकेशन को डिस्कस करते हैं। Choudhary Charan Singh विश्वविद्यालय जो कि Meerut में है, Ph.D पाठ्यक्रम कला, विज्ञान एवं कृषि संकाय, इसके लिए सीईटी से अवमुक्त श्रेणी, अवमुक्त श्रेणी इसका मतलब है कि इसमें किसी भी तरह का एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होता है, इसमें सीधी भर्ती होती है। इसमें प्रवेश के लिए सूचना जारी किया है और D S C D Litt प्रवेश हेतु सूचना जारी किया है। इसमें दिया है कि विभिन्न संकायों के अंतर्गत कला, कृषि एवं विज्ञान संकाय में Ph.D उपाधि पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए वे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्हें सीईटी से छूट प्राप्त हो। वे ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किया गया है तो उसे फिल कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट जो Ph.D उपाधि प्राप्त कर लिए हैं और विश्वविद्यालय के नियम के अनुसार डीएससी डी लिट हेतु आवेदन करना चाहते हैं तो उनके लिए भी ऑनलाइन आवेदन पत्र इसमें आमंत्रित किए गए हैं। Ph.D में सीधे प्रवेश के लिए कैंडिडेट को ये आवश्यक है कि वह Choudhary Charan Singh विश्वविद्यालय से नियमित स्थायी शिक्षक हो और वह UGC, jrf, NET या ICAR, CSIR या फिर GATE में 95% किया हो अथवा अन्य केंद्रीय निकाय द्वारा फेलोशिप उसको प्राप्त हो। Choudhary Charan Singh विश्वविद्यालय Meerut से चयनित अभ्यर्थी प्रवेश परीक्षा के माध्यम से एमफिल 55% के साथ हो। अगर उक्त श्रेणी के अंतर्गत जो भी कैंडिडेट उपाधि हेतु प्रवेश लेना चाहते हैं तो वे रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। फॉर्म फिल करने के लिए आप Choudhary Charan Singh University के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर फॉर्म फिल कर सकते हैं और भरे गए आवेदन की एक प्रति, एक कॉपी आप समस्त संलग्न के साथ विश्वविद्यालय को प्रेषित करेंगे। कैंडिडेट्स के लिए ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म जो है वो 15 दिसंबर 2020 को आ चुका है और कैंडिडेट्स जो ये फॉर्म फिल करना चाहते हैं उनके लिए लास्ट डेट है 31 जनवरी 2021। सहायक कुल सचिव Choudhary Charan Singh विश्वविद्यालय Meerut में पंजीकृत डाक द्वारा प्राप्त होने की अंतिम तिथि है इसमें 10 फरवरी 2021। और इसमें जो फीस निर्धारित किया गया है वह है सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए पंजीकरण शुल्क है पाँच सौ रुपये और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए रजिस्ट्रेशन शुल्क है दो सौ पचास रुपये, जो कि ऑनलाइन ही जमा किया जाएगा। ये वो एड्रेस दिए गए हैं जिसमें प्रतिलिपि को सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्रवाई हेतु प्रेषित कर सकते हैं।
अब जान लेते हैं कि कौन से सब्जेक्ट के लिए कितनी सीट अवेलेबल हैं। तो बॉटनी के लिए चौहत्तर सीट अवेलेबल हैं, जूलॉजी के लिए संतानवे, केमिस्ट्री के लिए एक सौ अंठानवे सीट, सोशियोलॉजी के लिए तिरसठ सीट, फिजिक्स के लिए एक सौ चालीस सीट, पॉलिटिकल साइंस के लिए एक सौ अट्ठाईस सीट, इकोनॉमिक्स के लिए पचासी सीट, इंग्लिश के लिए एक सौ दस सीट, मैथमेटिक्स के लिए एक सौ आठ सीट, हिंदी के लिए छप्पन सीट, हिस्ट्री के लिए पैंसठ सीट, म्यूज़िक के लिए बारह सीट, साइकोलॉजी के लिए इकतीस सीट, संस्कृत के लिए तीस सीट, स्टैटिस्टिक्स के लिए उनचास seat, genetics and plant breeding के लिए चौंतीस seat, dairy science and technology के लिए चौबीस सीट, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन के लिए सोलह सीट, हॉर्टिकल्चर के लिए चालीस सीट, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स के लिए छः सीट, एग्रोनॉमी के लिए सत्रह सीट, एग्रीकल्चर केमिस्ट्री के लिए चौबीस सीट और फिलोसॉफी के लिए ग्यारह सीट अवेलेबल हैं। अगर आपको Choudhary Charan Singh University के द्वारा जारी किया गया Ph.D Notification का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel JK commerce classes को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर हमारे द्वारा बनाए गए वीडियोस आपको इन्फॉर्मेटिव लगे हों तो हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे YouTube channel JK commerce classes को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.